कल भी मैं अतिशी जी के साथ दी यू में गया था वहाँ पे भी सड़क फूटी हुई थी और आज इस सड़क पे आए हैं तो मैं अतिशी जी से यही निवेदन करूँगा कि पूरी दिल्ली में P.W.D. कि चितनी सड़कें इन सारी सड़कों का एक तुरम तगले 3-4 दिन में एक एसेस्मेंट कर वा लेते हैं जो जो सड़कें टूटी हुई हैं आने वाले कुछ महिनों के अंदर उन सारी सड़कों की युद्स तरगे ऊपर रिपैर हम शुरू कराएंगे ताकि दिल्ली के था इस वज़े से काफी काम इन लोगों ने रोक दिये लेकिन जंता को मैं आश्वासन देना चाहता हूं कि मैं आ गया हूं जितने रुकेवे काम थे सारे काम अब दुबारा चाहता हूं अपरेशन का सिटिंग बुलाने की सदन की सिटिंग बुलाने का अधिकार केवल और केवल मेयर को है और किसी को नहीं है LG साहब नहीं बुला सकते कमिशनर नहीं बुला सकते केवल और केवल मेयर सदन का बुला सकती है और मेयर उसकी जब सदन होगा तो मेयर उसके अध्यक्स्ता करेंगी ये क्या है कि लगी साब ने सदन बुला दिया और उसकी अध्यक्स्ता कोई अफिसर कल को तहीं लोगसभा की अध्यक्स्ता कहेंगे कि होम सेकरेटरी लोगसभा की अध्यक्स्ता करेगा हम जनतंतर में रहते हैं, हम डिमोक्रिसी में रहते हैं दूसरा कानून में लिखा है कि जब भी सदन गुलाये जाएगा बातर घंटे का उसमें समय दिया जाएगा कोई काउंसलर बाहर चला गया, कोई काउंसलर एवेलेबल नहीं है सबको टाइम की जुरूत होती है ये क्या रातो रात, तो इनकी नियत में खोट नजर आ रहा है कुछ ना कुछ गडबड करने की इनकी साजिश नजर आ रही है जिस वज़े से यह ताबड तोड यह लगे हुए है अभी मेर को पता चला है, मेर ने शायद चित्थी लिखी है कमिशनर को उन्होंने आज होने वले चुनाव को गैर कानूनी और असमवेधानी घोशित कर दिया है और कमिशनर को कहा है कि आज का चुनाव ना करा है देश विदेश की ताजा ख़बर पाने के लिए हमारे चैनल वी न्यूस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें